तो वेलकम बैक गाइस, आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इस वीडियो में। और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं बाइक के बारे में जो कि है Electric, और ये आती है tork motors की तरफ से Kratos r. तो अभी तक आपने जो Electric बाइक्स में नाम सुना होगा वो आरवी Revolt motors की तरफ से आने वाली rv 400 के बारे में सुना होगा। तो ये भी एक Electric bike है और ये Kratos r, इसकी रेंज जो मैं बता रहा हूँ वो काफ़ी अच्छी जो है यहाँ पे रेंज कंपनी क्लेम करती है। 180 किलोमीटर्स की आईडीसी रेंज यहाँ पे कंपनी क्लेम करती है। बाकी ये गाड़ी के बारे में आगे बात करते हैं। दोस्तों सबसे बा-, पहले बात करेंगे गाड़ी के फ्रंट से स्टार्ट करेंगे हम वीडियो को। तो फ्रंट में बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे आपको एलईडी हेडलैम्प जो है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। पूरा एलईडी सेटअप यहाँ पे देखने को मिल जाता है। उसके ऊपर बात करें तो यहाँ पे ऊपर की तरफ आपको टर्न इंडिकेटर दिए गए हैं, वो भी पूरा एलईडी में दिए गए हैं। जहाँ पे आपकी नंबर प्लेट भी यहाँ पे, अ, फिक्स करने के लिए नंबर प्लेट के हेडलाइट के ऊपर नंबर प्लेट लगाने के लिए यहाँ पे दिया गया है। बाकी इसमें दोस्तों हज़ार लाइट वाला भी फंक्शन जो है वो आपको देखने को मिल जाता है, जिसको आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। बाकी बात करें नीचे की तरफ तो इसमें फ्रंट में टेलीस्कोपिक, अ, फ्रंट सस्पेंशन दिया गया है। उसके, उसके बाद बात करें तो डिस्क फ्रंट डिस्क ब्रेक दिया गया है। और टायर साइज़ की बात करें तो नब्बे अस्सी नब्बे अस्सी सत्रह के टायर यहाँ पे आपको फ्रंट में दिए गए हैं और एमआरएफ के जेपर्स यहाँ पे आपको टायर दिए गए हैं। बाकी दोस्तों देख सकते हैं आप इसका एलईडी सेटअप कुछ इस तरह का देखने को आपको मिलता है। काफ़ी अच्छी जो है ब्राइट लाइट आपको देखने को मिलेगी। बाकी इसका टेस्ट हम करेंगे। बाकी बात करते हैं दोस्तों गाड़ी की साइड प्रोफाइल की तरफ आ जाते हैं। साइड प्रोफाइल से बात करते हैं कि गाड़ी कैसी है दिखने में। साइड में आपको kratos की बैजिंग देखने को मिल जाएगी और काफ़ी अच्छी जो यहाँ पे डिज़ाइन एक स्पोर्ट्स बाइक की तरह रखी गई है kratos की तरफ से। और फ्रंट में जो टेलीस्कोपिक फ्रंट सस्पेंशन है उसकी क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा हैवी यहाँ पे रखी गई है। उसके अलावा बात करें दोस्तों साइड में तो यहाँ पे नीचे की तरफ आपको बैटरी पैक जो है वो देखने को मिल जाता है। दोस्तों अगर इसके बैटरी पैक की बात करें तो यहाँ पे आपको 4 किलोवाट की इसकी जो है बैटरी यहाँ पे देखने को मिल जाती है। लिथियम आयन की बैटरी पैक जो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। उसके अलावा इस बैटरी पैक की खास बात यह है कि ये I P sixty seven rating के साथ आता है, sealed aluminium H P D C box में आता है और ये वेदर प्रूफ है। और इसमें प्रायोरिटी बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम दिया गया है और सूटेबल है इंडियन कंडीशंस के हिसाब से। इसकी मोटर की बात करें दोस्तों तो इसकी मोटर आती है एक्सियल फ्लक्स और ये पावर जनरेट करती है 9 किलोवाट का और tork देती है 38 न्यूटन मीटर का। यहाँ पे tork आपको जो है वो देखने को मिल जाता है। और रियर में आपको जो सस्पेंशन यूज़ किया गया है वो है आर मोनोशॉक सिंगल सस्पेंशन जो है वो यहाँ पे यूज़ किया गया है। बाकी पीछे की तरफ भी आपको डिस्क ब्रेक जो है वो देखने को मिल जाता है। और पीछे की टायर साइज़ की बात करें अगर तो 120 80 17 का जो यहाँ पे है पीछे की तरफ आपको टायर साइज देखने को मिलता है। और ब्रेकिंग की बात करें तो आपको एबीएस इसमें ब्रेकिंग में देखने को नहीं मिलता, पर सीबीएस देखने को मिलता है आपको, कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम जो कि एक अच्छी चीज़ है। उस बाकी दोस्तों रियर सेक्शन की अगर बात करें तो रियर सेक्शन में आपको पीछे की तरफ जो है मरगार्ड देखने को मिल जाएंगे। उसके अलावा आपको जो पीछे का जो सेक्शन है, जो नंबर प्लेट वाला सेक्शन है जिसमें टर्न इंडिकेटर भी आपको एलईडी वगैरह मिलते हैं, वो यहाँ पे स्ट्रेच किया हुआ है, थोड़ा लंबा लॉन्ग स्ट्रेच किया हुआ है इसके डिज़ाइन के मुताबिक, तो वो भी काफ़ी अच्छा जो है यहाँ पे देखने को मिलता है। और पीछे की टेल लाइट भी जो है वो आपको देखने को मिलती है। बाकी ग्रेब हैंडल्स यहाँ पे आपको दिए गए हैं। और जो इसकी सीट की बात करें तो सीट्स दोस्तों दो पार्ट्स में यहाँ पे डिवाइड की गई है, जिसको पीछे की आप दोनों सीट्स को ओपन कर सकते हैं। पीछे की खोलने के बाद आप आगे की सीट को एक्सेस कर सकते हैं। उसको खोलने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आप बैटरी एक्सेस कर सकते हैं। बैटरी आपको यहाँ पे छोटी देखने को मिलती है, जो कि बस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के लिए काम में आती है। बाकी नीचे की तरफ आप देख सकते हैं इसका सस्पेंशन आपको जो मोनोकॉक सस्पेंशन है रियर का वो देखने को मिल जाता है। इसको वापस लगाने के लिए दोस्तों पीछे की नहीं, पहले आपको आगे की सीट लगानी पड़ेगी, फिर आप पीछे की सीट लगा सकते हैं और इसको लॉक कर सकते हैं। ये बिल्कुल आसानी से आपको खुल जाती है और ये एक्सेस है हैंडल स्टीयरिंग से। तो यहाँ पे दोस्तों हैंडल पे आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, हैंडल पे आपको देखने को मिलता है लेफ्ट हैंड पे हाई बीम लो बीम का स्विच देखने को मिलता है, टर्न इंडिकेटर के स्विच देखने को मिलते हैं। उसके अलावा नीचे की तरफ आपको हॉर्न दिया गया है। उसके अलावा बटन्स की क्वालिटी अच्छी है और सीबीएस की जो दोनों डिस्क ब्रेक है उनका सेटअप जो है यहाँ पे दोनों ही हैंडल दोनों साइड में दिया गया है। उसके अलावा बात करें राइट साइड में आपको क्या देखने को मिलता है, तो इंजन ऑन करने के लिए, जो गाड़ी ऑन करने के लिए, सॉरी इंजन तो है ही नहीं इसमें, गाड़ी ऑन करने के लिए आपको यहाँ पे देखने को मिलता है स्विच। बाकी नीचे की तरफ जॉयस्टिक दी गई है जिसमें इको, नॉर्मल, इको, सिटी और स्पोर्ट्स मोड आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी हज़ार्ड लाइट का भी स्विच जो है आपको वहाँ पे देखने को मिल जाता है। एक और चीज़ जो हर Electric Bike में होती है इसमें भी है कि इसमें आपको जो हर मोड में है वो रेंज अलग-अलग दिखाता है। तो यहाँ पे इकोनॉमी मोड में आपको दिखा रहा है 106 किलोमीटर की और नॉर सिटी मोड में और सब जो स्पोर्ट मोड में है सब में अलग-अलग रेंज जो है वो आपको दिखा रहा है। बाकी इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है फुल्ली डिजिटल है। बाकी यहाँ पे आपको बैटरी चार्जिंग का और टेम्परेचर का यहाँ पे दिखा रहा है। अभी गाड़ी स्पोर्ट्स मोड में है, टाइमिंग वगैरह यहाँ पे आपको शो करता है और दो ट्रिप मीटर आपको जो है वो इसमें देखने को मिलते हैं। बाकी स्विच से ही आप इसका जो टैंक का एरिया है वो ओपन कर सकते हैं, जहाँ पे आपको स्टोरेज स्पेस और चार्जिंग पॉइंट जो है वो आपको देखने को मिलते हैं। इसका चार्जिंग का जो है आप वो अलग से भी एक्सेस कर सकते हैं, उसके लिए एक ऊपर से मैग्नेटिक पार्ट जो है वो यहाँ पे दिया गया है और काफ़ी अच्छी स्टोरेज कैपेसिटी है। बाकी जो इसको चार्जिंग करने का है वो आप यहाँ से आप इसको, इसकी जो ये प्लेट है ये मैग्नेटिक है, इसको हटा के आप यहाँ से चार्जिंग, यूनिवर्सल चार्जिंग सॉकेट जो है वो आपको दिया गया है, यहाँ से आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। चार्जिंग टाइम की दोस्तों अगर मैं बात करूँ तो आप इसको होम चार्जर से चार घंटे में इसको zero to hundred full charge कर सकते हैं। बाकी आप इसको फास्ट चार्जिंग से ट्वेंटी टू सिक्सटी परसेंट एक घंटे में आप चार्ज कर सकते हैं, जो कि आप यूनिवर्सल चार्जर्स में दिया गया है। बाकी ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें आगे आने वाली वीडियोस के लिए।
आज।
और अगर आप प्लान कर रहे हैं Electric Bike परचेस करने का या आपके फ्रेंड्स फैमिली में कोई प्लान कर रहा है तो आप उसके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर कर सकते हैं। और आगे इस बाइक का हम एक रेन टेस्ट वीडियो भी लेके आएंगे, उसके लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और मैं आपसे दोस्तों मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और जय हिंद और thanks.